Hello guys, good morning. आज है 22 नवंबर 2019। 22 नवंबर 2019 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व टेलीविज़न दिवस कब मनाया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 21 नवंबर। विश्व टेलीविज़न दिवस हर साल 21 नवंबर को मनाया जाता है। यह प्रसारण मीडिया की भूमिका को स्वीकार करने के लिए मनाया जाता है। इस दिन पत्रकार, लेखक, ब्लॉगर और अन्य जो माध्यम से जुड़े हैं, संचार और वैश्वीकरण में टेलीविज़न की भूमिका को बढ़ावा देते हैं। यूएनजीए ने 21-22 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को पहला विश्व टेलीविज़न मंच आयोजित किया था। चलिए अब आपको नवंबर माह के सारे इंपॉर्टेंट डे रिवीजन कराते हैं। 5 नवंबर को है विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, 7 नवंबर को है राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस, 7 नवंबर को शिशु सुरक्षा दिवस, 9 नवंबर कानूनी सेवा दिवस, 11 नवंबर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, 11 नवंबर को ही world science day for peace and development, 12 November विश्व निमोनिया डे, 13 नवंबर को विश्व दयालुता दिवस, 14 नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, 16 नवंबर को नेशनल प्रेस डे, 16 नवंबर को इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस, 16 नवंबर को world day of remembrance for road traffic victims, 17 November को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस, 19 नवंबर वर्ल्ड टॉयलेट डे, 19 नवंबर को वर्ल्ड मेंस डे, 20 नवंबर को यूनिवर्सल चिल्ड्रंस डे, 21 November world television day. Question number 2, हाल ही में गूगल द्वारा उपयोगकर्ता चॉइस गेम श्रेणी के तहत सर्वश्रेष्ठ गेम 2019 में कौन सा खेल चुना गया है? इसका सही आंसर है option number B, Indian air force a cut above. अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें तथा साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में ओडिशा के पुलिस महानिदेशक डीजीपी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर है option number B Abhay. Odisha राज्य सरकार ने वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी अभय को पुलिस महानिदेशक उड़ीसा नियुक्त किया गया है। उन्हें संघ लोक सेवा आयोग की सिफारिश के आधार पर नियुक्त किया गया है। अभय आईपीएस अधिकारी बीके शर्मा की जगह लेंगे। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे होंगे, ये हैं उड़ीसा के नए महानिदेशक डीजीपी अभय जी।
चलिए अब आपको उड़ीसा के बारे में आते हैं। उड़ीसा का गठन एक अप्रैल 1936 को हुआ था। वर्तमान मुख्य मुख्यमंत्री हैं श्री नवीन पटनायक, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। GOVERNOR professor Ganeshi Lal, capital Bhubaneswar, first CM Hare Krishna Mahtab, first governor है sir John Aston Abbock. Lok Sabha seat इक्कीस, राज्यसभा सीट दस, टोटल डिस्ट्रिक्ट है थर्टी। लार्जेस्ट सॉल्ट लेक की बात करें तो चिल्का है। क्लासिकल डांस की बात करें तो ओडिसी नेशनल पार्क है, Chilika wild life, Nandankanan zoological. Dam से हीराकुंड, मंदिरा, मेन रिवर से ब्राह्मणी, भार्गवी। उड़ीसा से सटे हुए राज्यों के बारे में आते हैं तो मध्य प्रदेश है वेस्ट में, आंध्र प्रदेश है साउथ में, वेस्ट बंगाल है नॉर्थ ईस्ट में, झारखंड है नॉर्थ में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं उड़ीसा, ये है मैप में उड़ीसा। क्वेश्चन नंबर फोर, वर्ष 2019 में विश्व दर्शन दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 21 नवंबर। विश्व दर्शन दिवस इस साल 21 नवंबर को मनाया गया। नवंबर महीने के हर तीसरे गुरुवार को यह दिन मनाया जाता है। इस दिन यूनेस्को ने प्रत्येक संस्कृति और व्यक्ति के लिए मानव विचार के विकास के लिए दर्शन के मूल्य पर प्रकाश डाला था। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में दुनिया का पहला मुस्लिम योग शिविर कहाँ लगा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। दुनिया का पहला मुस्लिम योग शिविर 20 से 24 नवंबर उत्तराखंड 2019 को उत्तराखंड के कोटद्वार शहर के कण्व आश्रम में शुरू हुआ। योग शिविर में योग का अभ्यास करने से जुड़े स्वास्थ्य लाभों को भी दिखाया गया है। चलिए अब आपको उत्तराखंड के बारे में आते हैं। उत्तराखंड का गठन 9 नवंबर 2000 को हुआ था। कैपिटल है श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। GOVERNOR है श्रीमती बेबी रानी मौर्य। कैपिटल है देहरादून। फर्स्ट सीएम है नित्यानंद स्वामी। फर्स्ट GOVERNOR है एस एस बर्नाल। लोकसभा सीट पाँच, राज्यसभा सीट तीन, टोटल डिस्ट्रिक्ट है थर्टीन। फेमस फूलों की घाटी जो कि उत्तराखंड में है तथा शांति घाटी जो कि केरल में है। मेन डांस है भरतनाट्यम, पांडव नृत्य। मेन रिवर है अलकनंदा, भागीरथी, धौली गंगा, गंगा, कोसी और मंदाकिनी। नेशनल पार्क है राजाजी, जिम कॉर्बेट, नंदा देवी और गंगोत्री। डैम्स की बात करें तो टिहरी, भीमताल और रामगंगा। उत्तराखंड से सटे हुए राज्य और देश के बारे में बताते हैं तो चाइना है नॉर्थ में, नेपाल है ईस्ट में, हिमाचल प्रदेश है नॉर्थ वेस्ट एंड वेस्ट में, उत्तर प्रदेश है साउथ में, हरियाणा है साउथ वेस्टर्न कॉर्नर में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं उत्तराखंड। ये है मैप में उत्तराखंड।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस राज्य ने प्रत्येक दिन एक घंटे के लिए बेंगलुरु में मुफ्त वाईफाई सेवाएं प्रदान करने के लिए एक योजना शुरू की है? इसका सही आंसर है option number A, Karnataka. Karnataka राज्य ने प्रत्येक दिन एक घंटे के लिए बेंगलुरु में मुफ्त वाईफाई सेवाएं प्रदान करने के लिए एक योजना शुरू की है। इससे जनता, पर्यटकों और कई अन्य हितधारकों से इस तरह के बुनियादी ढांचे की लगातार मांग के बाद योजना शुरू की गई है। कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री सी एन अश्वत्थ नारायण ने 20 नवंबर को घोषणा की। इस योजना के लिए अनुमानित लागत 100 करोड़ रुपए है। चलिए अब आपको कर्नाटक के बारे में बताते हैं। कर्नाटक का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। चीफ मिनिस्टर है Shri H D Kumaraswamy, GOVERNOR है श्री वजुभाई वाला, कैपिटल है बेंगलोर, फर्स्ट सीएम है के चंगलराया रेड्डी, फर्स्ट GOVERNOR है जया चामराजेंद्रा वडियार। लोकसभा सीट 28, राज्यसभा सीट 12, टोटल डिस्ट्रिक्ट है 30। स्टेट डांस की बात करें तो यक्षगान, नेशनल पार्क है नागरहोल, बांदीपुर, अंसी, भद्रा टाइगर रिजर्व। डैम्स है तुंगभद्रा, कृष्णा राजा सागर। मेन रिवर्स है कावेरी, मांडवी, कृष्णा, तुंगभद्रा। कर्नाटक से सटे हुए राज्य और देश के बारे में आते तो अरबियन सी है वेस्ट में, गोवा है नॉर्थ वेस्ट में, महाराष्ट्र है नॉर्थ में, तेलंगाना है नॉर्थ ईस्ट में, आंध्र प्रदेश है ईस्ट में, तमिलनाडु है साउथ ईस्ट में एंड केरला है साउथ में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं। ये है मैप में कर्नाटका। क्वेश्चन नंबर सेवन, श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? इसका सही आंसर है option number C, Mahinda Rajapaksa. Mahinda Rajapaksa ने इक्कीस नवंबर को प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। इन्होंने रनिल विक्रमासिंघे के इस्तीफे के बाद शपथ ली। 22 नवंबर 2019 को 15 सदस्यीय कैबिनेट भी शपथ ग्रहण करेगा। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये हैं महिंदा राजपक्षे। अभी हाल ही में श्रीलंका के नए राष्ट्रपति गोतबाया राजपक्षे बने थे। चलिए आपको श्रीलंका के बारे में बताते हैं। श्रीलंका की कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुर कोट्टे, जो कि लेजिस्लेटिव कैपिटल है, तथा कोलंबो कोलंबो भी एक कैपिटल है। प्रेसिडेंट हैं गोतबाया राजपक्षे, प्राइम मिनिस्टर हैं महिंदा राजपक्षे, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। करेंसी है श्रीलंकन रुपी। इंडिपेंडेंस डे चार फरवरी। बिगेस्ट लेक है काला वेवर रिजर्वेयर। नेशनल गेम की बात करें तो वॉलीबॉल, बर्ड है जंगल बॉल, फ्लावर है वाटर लिली। इंडिया और श्रीलंका के बीच एक पाक स्ट्रेट है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं श्रीलंका। ये इमेज में श्रीलंका।
क्वेश्चन नंबर एट, किस विधेयक ने मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदन के बाद कराधान कानून संशोधन अध्यादेश 2019 को प्रतिस्थापित किया है? इसका सही answer option number B, taxation laws amended bill 2019। PM Narendra Modi की अगुवाई वाले केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कराधान कानून संशोधन विधेयक 2019 को पेश करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। बृहस्पति के किस चंद्रमा में जलवाष्प की उपस्थिति पाई गई है? इसका सही आंसर है option number A, sorry option number A Europe Europa. अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने बृहस्पति को उन्यासी चंद्रमाओं से एक पर जलवाष्प की उपस्थिति की पुष्टि की है। शोधकर्ताओं ने यूरोपा की बर्फीली सतह के ऊपर जलवाष्प के प्लम जैसे रूपों का पता लगाया है, जिन्हें उत्सर्जित अवरक्त प्रकाश की तरंग दैर्ध्य के रूप में भी पाया गया है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। हाल ही में जापान के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले पीएम कौन बने हैं? इसका सही आंसर है option number A Abe Shinzo. प्रधानमंत्री एबे शिंजे 20 नवंबर 2019 को जापान की संवैधानिक सरकार के इतिहास में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रधानमंत्री बने हैं। इन्होंने अब तक अट्ठाईस सौ सत्तासी दिन सेवा दी है। इन्होंने कार्यालय में कुल अट्ठाईस सौ छियासी दिनों के साथ कत्सुरा तारो द्वारा रखे गए पिछले रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। चलिए आपको अब जापान के बारे में आते हैं। जापान की कैपिटल है टोक्यो, प्राइम मिनिस्टर है शिंजे अबे, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। एम्परर है नारुहितो, करेंसी है नेशनल डे ग्यारह फरवरी, हाईएस्ट माउंटेन है माउंट फिजी। बिगेस्ट सिटी की बात करें तो इन द वर्ल्ड है टोक्यो, जो कि जापान में ही है। नेशनल गेम सुमो, बर्ड है ग्रीन पेजेंट, फ्लावर है चेरी ब्लॉसम, पार्लियामेंट नेम है डाइट, जो कि इंपॉर्टेंट है। बिगेस्ट लेक है बीवा लेक। जापान में एटम बम यूएसए द्वारा गिराया गया था 6 अगस्त एंड 9 अगस्त 1945 को। 6 अगस्त को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय नामक बम गिराया गया था। 9 अगस्त नागासाकी में फैट बॉय नामक बम गिराया गया था। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं जापान, यह मैप में जापान। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में भारत में किसे PETA person of the year चुना गया है? इसका सही आंसर है option number C Virat Kohli. वर्ष 2019 के लिए विराट कोहली को पेटा इंडिया का पर्सन ऑफ द ईयर चुना गया है। जानवरों की दशा में सुधार करने के लिए विराट कोहली ने कई काम किए हैं, जिसके चलते उन्हें यह खिताब दिया गया। उनसे पूर्व यह खिताब शशि थरूर, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के एस पनिकर और अभिनेत्री अनुष्का शर्मा जैसे लोगों को मिल चुका है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये हैं विराट कोहली, जो कि भारतीय टीम के कैप्टन भी हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस अभिनेत्री ने एक फिटनेस और जीवन शैली के अग्रणी बैंड के साथ मिलकर सी गॉट री नामक अभियान शुरू किया है? इसका सही answer option number A, Katrina Kaif. Fitness और जीवन शैली के अग्रणी बैंड रिबॉक ने ब्रांड एम्बेसडर कैटरीना कैफ के साथ सी गॉट री नया अभियान शुरू किया है। कंपनी ने इसे नए अभियान के बारे में बताया गया है कि इसके माध्यम से विश्व भर में महिलाओं को फिटनेस की अपनी निजी अभिव्यक्ति को खोजने के लिए प्रोत्साहित करना है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं, ये है कैटरीना कैफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में किस देश के क्रॉन्जी युद्ध स्मारक का दौरा किया? इसका सही answer option number D, Singapore. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सिंगापुर के क्रॉन्जी युद्ध स्मारक को देखा और द्वितीय विश्व युद्ध में ड्यूटी के दौरान जान गंवाने वाले लोगों को श्रद्धांजलि दी। यह स्मारक Bharat, Britain, Australia, Canada, Sri Lanka, Malaya, Netherland और न्यूजीलैंड के उन पुरुषों और महिलाओं को समर्पित है जिन्होंने दूसरे विश्व युद्ध में सिंगापुर और मलाया की रक्षा करने के लिए जापानी बलों का मुकाबला किया था। चलिए अब आपको सिंगापुर के बारे में बताते हैं। सिंगापुर की कैपिटल है सिंगापुर सिटी, प्रेसिडेंट है हलीमा याकूब जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रही हैं। प्राइम मिनिस्टर है ली हिजन लुंग, करेंसी है सिंगापुर डॉलर, नेशनल डे नौ अगस्त, बिगेस्ट लेक है Jurong, national animal alliance, parliament name है पार्लियामेंट। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं सिंगापुर, यह मैप में सिंगापुर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, केंद्रीय गृह मंत्री ने विदेश यात्रा यात्राओं से जुड़े तथ्य छिपाने हेतु किस राज्य के विधायक रमेश चेन्नामनेनी की नागरिकता रद्द कर दी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तेलंगाना। गृह मंत्रालय ने अपने आदेश में कहा है कि विधायक ने भारतीय नागरिकता हेतु आवेदन देने से पहले अपनी जर्मनी की यात्राओं के बारे में जानकारी को छिपाया था। नियमों के अनुसार भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन देने से पहले किसी शख्स को लगातार एक साल तक भारत में रहना अनिवार्य है। चेन्नामनेनी तेलंगाना की वेमुलवाड़ा सीट से साल 2019 से विधायक हैं। भारत में दोहरी नागरिकता का प्रावधान नहीं है। चलिए अब आपको तेलंगाना के बारे में बताते हैं। तेलंगाना का गठन 2 जून 2014 को हुआ था। सीएम है श्री के चंद्रशेखर राव, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। GOVERNOR है doctor Tamilisai Soundararajan. Capital Hyderabad, Lok Sabha seat सत्रह, राज्यसभा सीट सात, टोटल डिस्ट्रिक्ट है इकतीस। मोस्ट पॉपुलर पर्सन की बात करें तो तेलंगाना से हैं सानिया मिर्जा, साइना नेहवाल, मोहम्मद अजरुद्दीन, V V S Laxman, Dia Mirza Dia Mirza, P V Narasimha Rao. Brand ambassador की बात करें तो सानिया मिर्जा एंड महेश बाबू।
मेन रिवर्स की बात करें तो गोदावरी, मूसी, कावेरी, कृष्णा। नेशनल पार्क की बात करें तो महावीर, हरियाणा, हरिणा, वनस्थली, मुर्गवानी। डैम से नागार्जुन सागर डैम, सरिसलम डैम से गुसाड़ी। तेलंगाना से सटे हुए राज्य के बारे में बात तो महाराष्ट्र है नॉर्थ में, छत्तीसगढ़ ईस्ट में, कर्नाटका है वेस्ट में, आंध्र प्रदेश है ईस्ट एंड साउथ में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं तेलंगाना, ये है मैप में तेलंगाना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हाल ही में फीफा अंडर सेवेंटीन विश्व कप 2019 किसने जीता है? इसका सही answer option number C Brazil. हाल ही में फीफा अंडर सेवेंटीन विश्व कप 2019 ब्राज़ील ने मेक्सिको को हराकर जीता है। चलिए अब आपको ब्राज़ील के बारे में आते हैं। ब्राज़ील की कैपिटल है ब्राज़ीलिया, प्रेसिडेंट हैं जेयर बोल्सोनारो, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, जो कि 2020 में 26 जनवरी में आने वाले मुख्य अतिथि भी हैं। करेंसी है रियाल, नेशनल डे सात सितंबर, बिगेस्ट लेक लगाओ डोस पटोस, हाईएस्ट माउंटेन है पिको दा नेब्लिना, नेशनल गेम है कैपोरिया, एनिमल है मकाओ, नेशनल फ्लावर है कॉर्सिक ऑर्किड, पार्लियामेंट नेम है नेशनल कांग्रेस। ब्राज़ील की बात करें तो ये सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश है, ये पाँचवें नंबर का सबसे बड़ा वाला देश है। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं ब्राज़ील, ये मैप में ब्राज़ील। चलिए अब आपको फीफा के बारे में बताते हैं। फीफा का फुल फॉर्म है the Federation International de Football Association, headquarter Zurich Switzerland. इसकी स्थापना इक्कीस मई उन्नीस सौ चार को हुआ था। प्रेसिडेंट हैं ज्ञानी इन्फेंटिनो, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। टोटल मेंबर्स हैं दो सौ ग्यारह countries. Most world cup win की बात करें तो ब्राज़ील पाँच टाइम। 22 फीफा वर्ल्ड कप की बात करें तो कतर 2022 में होगा तथा 21 जो फीफा वर्ल्ड कप था वो रशिया 2018 में हुआ। चलिए चलते हैं आज के स्ट्रैटेजी के क्वेश्चन की तरफ। भारतीय सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर कौन होते हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत के वर्तमान राष्ट्रपति, जो कि रामनाथ कोविंद जी हैं, जो कि भारतीय सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर हैं। चलिए चलते हैं आज के आंसर ऑफ स्टडी क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय महिला मुक्केबाज खिलाड़ी ए आई बी ए के पहले एथलीट आयोग में सदस्य के रूप में चुनी गई हैं? इसका सही आंसर था option number A, Sarita Devi. चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। हाल ही में तमिलनाडु के अगले मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। साथ ही में आपको कमेंट करके ये भी बताना है कि भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है। ऐसे Daily Current Affairs के वीडियो के लिए आप अपने चैनल pk smart study को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.